नमस्कार, आप देख रहे हैं EasyShiksha. मैं हूं आपके साथ वंशिका चौहान और आज हम बात करने वाले हैं नीट एग्जाम के बारे में। राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा यानी कि एन डबल ई टी की अखिल भारतीय परीक्षा भारत में एमबीबीएस और बीडीएस के पाठ्यक्रमों में मेड स्कूलों में प्रवेश के लिए एकमात्र मेडिकल परीक्षा है। नीट का आयोजन राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी यानी कि एनटीए द्वारा किया जाता है, जो मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा स्थापित का एक संघ है। एनटीए विभिन्न प्रवेश मूल्यांकन आयोजित करने वाली उत्तरदायी एक संस्था है। ये परीक्षा 11 भाषाओं और ऑफलाइन मोड में आयोजित की जाएगी। हालांकि पहले ये अनुमान लगाया था कि परीक्षा दो बार आयोजित की जा सकती है। एनटीए ने पुष्टि की है कि ये एक ही बार आयोजित की जाएगी। चलिए अब जानते हैं कि नीट का एडमिट कार्ड डाउनलोड कैसे करें। नीट की परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड ऑनलाइन डाउनलोड करना होगा, क्योंकि ऐसा करने का यही एकमात्र तरीका है। डाउनलोड करने के लिए बताए जाने वाले चरणों का पालन करें। सबसे पहले एनटीए नीट की आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं। नीट एडमिट कार्ड पर क्लिक करें। मूल विवरण दर्ज करें, जो पंजीकरण के समय आवेदन संख्या, डीओबी, सुरक्षा पिन जैसे समान हैं, जो प्रत्येक संभावित उम्मीदवार के लिए अद्वितीय होते हैं, यानी कि यूनिक। सबमिट पर क्लिक करें। स्क्रीन पर एडमिट कार्ड दिखाई देगा। उसके बाद विवरण की जांच करें और सत्यापित करें। उसके बाद इसको डाउनलोड करके रख लें और भविष्य के लिए इसका एक प्रिंट आउट भी अपने पास रख लें। आपके एडमिट कार्ड पर कुछ ऐसी डिटेल्स देखने को मिलेंगी। सबसे पहले नेम ऑफ द कैंडिडेट, उसके बाद नीट का रोल नंबर, नीट का registration number, date and time of the examination, father's name, mother's name, date of birth, gender, category और सब कैटेगरी, एड्रेस, मीडियम और language of the examination, number and address of the examination centre और सबसे अंत में सिग्नेचर। चलिए अब जानते हैं नीट एडमिट कार्ड के इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस के बारे में। नीट के प्रवेश पत्र के लिए केवल रंगीन प्रिंटआउट की अनुमति होगी। पेज में पासपोर्ट फोटो चिपकाएं। प्रवेश पत्र पर माता-पिता या अभिभावकों के हस्ताक्षर प्राप्त करें। सामान्य परीक्षा दिवस निर्देश मुद्रित होते हैं और उनमें से कुछ हैं। उम्मीदवारों को घड़ी को एनटीए नीट वेबसाइट घड़ी और समय के साथ सेट करना चाहिए। प्रवेश पत्र पर उल्लिखित रिपोर्टिंग समय का कड़ाई से पालन किया जाना चाहिए। आवंटित परीक्षा केंद्र का विवरण और पता और स्थान के लिए पहले से जांच लें और सत्यापित किया जाना चाहिए। उम्मीदवारों को केंद्र में एक बार जाने की सलाह दी जाती है ताकि कोई दुर्घटना ना हो। परीक्षा हॉल में निषिद्ध वस्तुओं और चीजों के साथ पाए जाने वाले उम्मीदवारों को परीक्षा पूरी करने से रोक दिया जाएगा। परीक्षा के अंदर कोई अतिरिक्त स्टेशनरी जैसे कि pencil box, calculator, log table, compass, ruler या किसी भी प्रकार के पेपर की अनुमति नहीं है। परीक्षा हॉल में बैग, Purse, wallet, belt, electronic gadgets, stationery, calculator, घड़ियां आदि वर्जित हैं। गलती करने के लिए उन्हें दो बार जांचना चाहिए। छात्रों को परीक्षा हॉल के अंदर कोई भी खाना ले जाने की अनुमति नहीं है। हालांकि मधुमेह के छात्रों को फल या चीनी की गोलियों आदि के लिए छूट प्रदान की गई है। एनटीए ने परीक्षा केंद्र के अंदर पारदर्शी पानी की बोतल की अनुमति दी है। उम्मीदवारों को परीक्षा पूरी करने के बाद हॉल के बाहर एडमिट कार्ड जमा करना चाहिए। उम्मीदवारों को परीक्षा हॉल से बाहर निकलते समय भीड़ नहीं लगानी चाहिए। चलिए अब जानते हैं इस एग्जाम की डिटेल्स के बारे में। एग्जाम का नेम है National Eligibility cum Entrance Test यानी कि NEET। एग्जाम की फ्रीक्वेंसी है साल में एक बार यानी कि once in a year. Exam का मोड है ऑफलाइन। ड्यूरेशन है तीन घंटे। एक्सेप्टिंग colleges हैं 1613 और इसकी ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। हम आशा करते हैं कि आपको नीट के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त हो गई होगी। ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल EasyShiksha को। धन्यवाद।